देखिए यूनिट नंबर टेन का ये टॉपिक है, पॉइंट है, और यूनिट नंबर टेन में आप लोग देख रहे हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग देख रहे हैं आप लोग, है ना। हम आज इसी के बारे में चर्चा करेंगे और देखिए जरा ये क्या है, इसके संबंध में क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट के आधार पर, ठीक है। तो ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बारे में बात करेंगे पहले। अच्छा, ये बात ध्यान रखना आप लोग कि जो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति जो है ये दोनों सिमिलर हैं। इसकी संरचनाओं की बात अगर किया जाए, इनकी शक्तियों के बारे में बात किया जाए, इनके कार्य के बारे में बात किया जाए, इनके प्रतिवेदन के बारे में बात किया जाए, इनके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में बात किया जाए, तो ये सिमिलर है, इसमें कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। तो इसलिए इसको साथ में पढ़ेंगे, फिर उसके बाद जो है पिछड़े वर्ग के बारे में हम लोग थोड़ा सा सीन करेंगे, पढ़ेंगे उसके बारे में, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं यहाँ से, और थोड़ा ध्यान रखिएगा आप लोग। देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि मूलतः जो है संविधान का अनुच्छेद 338 में कहा गया है कि आयोग के लिए, अच्छा देखिए भारत का अगर संविधान की बात अगर हम करें तो आप लोगों को पता है अनुच्छेद नंबर 338 बता सकते हो क्या? आर्टिकल 338 बता सकते हैं आप लोग क्या है?
एससी के लिए है।
हाँ
सर इसमें अनुसूचित जाति जनजाति का उल्लेख किया गया है।
बस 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 यही समझा। यूजीसी में भी यही प्रश्न पूछता है। और आपको बताऊं अनुसूचित जातियों के लिए यह एक आयोग है और इसीलिए इसको कहा जाता है भी एक प्रकार से जो राष्ट्रीय अनु, अनुसूचित जाति का आयोग, ठीक है, याद रखना। यही अनुच्छेद नंबर आपका 338 है। अगर मैं आपसे कह दूं कि अनुसूचित जातियों का विशेष अधिकारी नियुक्ति का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में किया गया है, तो भी आप कह देंगे कि भारत के संविधान का जो अनुच्छेद 338 है उसमें अनुसूचित जातियों के बारे में जिक्र किया गया है, जिसमें विशेष अधिकारी के नियुक्ति के प्रावधानों के बारे में चर्चा की गई है। अगर हम बात करते हैं 338 का ए, तो कौन बताएगा मुझे 338 का ए फिर क्या कहता है? कौन?
एसटी के लिए है वो।
ओके भाई, ओके, और भी कोई लोग हैं बता सकते हैं इसके बारे में? चलिए एक सज्जन ने बताया भाई, बहुत बढ़िया। और भी कोई? जो देखो, इसलिए मैं पूछता हूं ताकि आप लोगों को वो चीज़ें भाई माइंड में रहे, वो चीज़ें कि किससे किस, बहुत ही सरल है। 338 और 338 का का आप इजीली याद कर सकते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप उसको याद करने में आपको कोई दिक्कत हो, आपको कोई दिक्कत हो तो जाहिर सी बात है वो आपका अनुसूचित जनजाति का हो जाएगा, है ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर हुआ, बता दीजिए एक बार।
तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है भाई। आगे चलिए हम बात करते हैं इसके अंतर्गत। देखिए पैंसठवें संविधान, यहाँ पर बात किया जा रहा है पैंसठवें संविधान संशोधन 1990 के द्वारा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष आयोग की स्थापना की गई है। कब स्थापना की गई, एक प्रश्न बन सकता है। स्थापना अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए जो विशेष आयोग है उसकी स्थापना कब की गई है, तो आप याद रखेंगे 1990 में। भाई म्यूट हो जाइए एक बार, है ना, एक बार म्यूट हो जाइए आप लोग, है ना, तो ये बात आपको ध्यान रखनी होगी, ठीक है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ऐतिहासिक के बारे में। देखिए 2003 में यानी 89 संविधान जो संशोधन अधिनियम के द्वारा जब संशोधन हुआ था तो उसमें दो भागों में डिवाइड किया गया था। और अभी अभी किसी ने मुझे बताया भी है कि 338 में सर तो अनुसूचित जाति आयोग के बारे में चर्चा किया गया है, प्रावधान के बारे में जिक्र किया गया है, और फिर आप ही लोगों ने मुझे बताया कि 338 का जो का है वो अनुसूचित जनजातियों के आयोग के बारे में बताया गया। बात तो ठीक है भाई, दोनों को दोनों सही जवाब है। तो जब कभी आप लोगों के एग्जाम में यूजीसी में आए या चाहे MPPSC में आए, अनुसूचित पूछे तो अनुसूचित के बाद अनुसूचित जनजाति के बारे में सोच लेना। अगर अनुसूचित जनजाति पूछा है कि कौन सा अनुच्छेद में है तो आप ऐसे मत करना कि हमने अनुसूचित जनजाति के बारे में नहीं पढ़ा, आप अनुसूचित जाति के बारे में सोचना, क्योंकि 38 का जो है 338 है और उसके बाद अनुसूचित जनजाति की बात होती है तो 338 का का में आ जाएगा, 338 का ए में आ जाएगा, 338 का ए। ये आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूजीसी में पूछा गया है, जितने यूजीसी के बच्चे होंगे उस लो, उन लोगों ने देखा भी होगा इसका प्रश्न, उसका प्रश्न इन लोगों ने देखा भी होगा। तो आप इजीली याद कर सकते हो कि 338 में क्या कहा गया है, 338 का का में क्या कहा गया है, है ना। क्लियर हो गया कि नहीं? मैं देखो इतनी बार बोलता हूँ, ऐसे भी आप सुन सुन के याद हो जाता होगा आप लोगों का आधा तो, है कि नहीं? अच्छा, ये एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की बात मैं कर रहा हूँ आप लोगों से, इसी, इसी के अंतर्गत कुछ संरचनाओं के बारे में पूछ लेता है, तो इसकी संरचनाओं में आप लोग ध्यान रखना कि एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, तीन सदस्य होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसे भी, इसकी संरचनाओं के बारे में भी थोड़ा सा, तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये भी है, जो कि आप लोगों से पूछा जा सकता है इसकी संरचनाओं में कि कितने सदस्य होते हैं, ठीक है।
जी सर।
तो सदस्यता में आप तीन लगाएंगे और एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष, ये भी आप वहां पर लगा देंगे, ठीक है। तो इसका भी आप लोग खास कर ध्यान रखेंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई है तो आप लोग मुझे जरा क्लियर कर दीजिए, ठीक है, क्लियर, चलो बहुत बढ़िया।
जी सर।
एक बात मैं बता देता हूं आप लोगों को यहाँ पर कि जब इसकी एससी और एसटी की, ठीक है, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में बोल रहा हूं, आप समझ जाइए कि अनुसूचित जाति की बात कर रहा हूं, अनुसूचित जनजाति, जनजाति का बात कर रहा हूं, समझ जाया करें एस सी एस टी के बारे में। तो एस सी एस टी जो कार्यालय जब इसकी स्थापना हुई थी तो क्या आप लोग बता सकते हो कि सबसे प्रथम अध्यक्ष कौन रहा होगा? कोई बता सकता है मुझे?
नहीं। तो आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप सभी लोगों को इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जब कभी प्रश्न आए तो उसका नाम होगा भोला पासवान शास्त्री, ठीक है। ये नाम थोड़ा सा ध्यान रखिएगा प्रथम का, ठीक है। MPPSC का एग्जाम है और यूजीसी वालों के लिए दिक्कत नहीं, ये यूजीसी वालों को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये MPPSC के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। आगे अगर हम बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा, जब ये, अच्छा ये गैर संवैधानिक है, गैर संवैधिक है, गैर संवैधानिक नहीं, गैर संवैधिक है, और गैर संवैधिक एक प्रकार का बहु सदस्यीय आयोग होती है, और जब बहु सदस्यीय आयोग होती है और एस सी एस टी का जो कार्य कार्यालय होता है, अगर इसके बारे में बात करें कि इनकी स्थापना कब कर दी गई थी, तो याद रखना 1978 में, 1978 में। ये तो अभी आएगा आप लोगों को, ये सारी की सारी बातें जो है आप सबको अभी आगे मिलेंगी कुछ पॉइंट टू पॉइंट के रूप में, है ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट के रूप में, ठीक है। अब बेसिकली अनुसूचित जाति की बात अगर करूं तो गठन इसका तो भाई दस सॉरी उन्नीस फरवरी 2004, भाई जानते हैं कि नहीं जानते आप लोग, बताइए जरा। 19 फरवरी 2004 को भाग जो है 16 में अनुच्छेद 338 में अनुसूचित जाति आयोग के बारे में गठित किया गया है कि नहीं किया गया, वो है आपका मुख्यालय भी आपका वो दिल्ली कहलाएगी, याद रखिएगा। उसकी संरचना की अगर मैं बात करता हूं तो ध्यान रखिएगा पांच सदस्यीय संरचना होते हैं उसके, सदस्य की संरचनाएं जो होती है पांच होती है, जिसमें से एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है और तीन आप यहाँ पे जो देख रहे हैं वो सदस्य क्या हो जाते हैं, अन्य सदस्य हो जाते हैं। कुल टोटल हुए कितने, जरा मुझे बताइए, टोटल कितने हुए, पांच हुए कि नहीं पांच हुए। और यही प्रक्रिया आपका किस में चलेगी, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों में चलेगी, ठीक है। और ये जो अध्यक्ष होता है ना, ये कैबिनेट, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री का दर्जा इसको मिला, मिला हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। ये सामाजिक कार्यकर्ता भी हो सकता है, आप इसे भी ध्यान रखें, है ना, अध्यक्ष। और उपाध्यक्ष जो होता है वो केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा मिलता है, उसको मिला होता है, किसको, उपाध्यक्ष को मिलता है। और जो तीन अन्य सदस्य होते हैं ये भारत सरकार के सचिव का दर्जा इनको मिला होता है। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान रखना होगा, इंपॉर्टेंट चीजें मैंने बोला है आप लोगों से, इसका भी खासकर आप लोग फोकस करिएगा बातों को भी। कॉपी अगर साथ में है तो लिख लिया करें कि ये जो केंद्र कैबिनेट है वो अध्यक्ष होगा, उपाध्यक्ष वो होगा जो केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा देगा, और तीन सदस्यीय संरचना वो होगी जो भारत सरकार की सचिव की दर्जा देगी। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये संरचनाएं थी, बहुत ही इजी था, आप समझ भी गए होंगे आप सभी लोग, है ना। आयोग के कार्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए आयोग क्या कहता है, आयोग अनुसूचित जाति और जनजातियों के संवैधानिक संरक्षण के संबंधित मामलों का निरीक्षण करता है, ठीक है। लोगों के हितों के उल्लंघन करने वाले किसी मामलों की जांच पड़ताल एवं सुनवाई करता है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो इन जातियों के सामाजिक और आर्थिक विकास के संबंधित योजनाओं में सहभागिता निभाते हैं। तो यह पूरा कार्य हो जाएगा कि ज़ाहिर सी बात है कि सामाजिक आर्थिक विकास की बात हो रही है भाई, लोगों की हित की बात किया जा रहा है भाई, जाँच पड़ताल की बात हो रही है ना, संरक्षण करने की बात करता है, निरीक्षण करने की बात करता है, तो कौन करता है? आयोग का ही तो कार्य होगा। बस सिंपल है। अगर आपसे प्रश्न पूछ ले आप लोगों से कि भाई बताइए जरा कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का कार्य क्या हो सकता है, तो भी यही मिलेगा आप लोगों को ऑप्शन में, इससे कुछ बाहर नहीं मिलने वाला है आप लोगों से, कोई अलग से आ जाए कुछ ऐसा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है ना। अच्छा, केंद्र एवं राज्य जो शासित प्रदेश हैं उचित परामर्श प्रदान करते, बात ज़ाहिर सी बात है, सही है ये आपका। संरक्षण के संबंध में उठाए गए जो कदम है उसके बारे में राष्ट्रपति को जानकारी देना। अभी तक देखो आप लोग क्या देख रहे थे, केंद्र सरकार के द्वारा देख रहे थे, अभी लास्ट टाइम में आप लोगों ने देखा भी है, है कि नहीं, कि भाई क्या क्या चीज़ें जिक्र किया गया। लेकिन यहाँ पर आप देखें कि संरक्षण के संबंध को उठाने के साथ जो है उसके बारे में राष्ट्रपति, राष्ट्रपति को जानकारी प्रदान करते हैं। तो किसको जानकारी प्रदान करेंगे, या तो आप बता देना यहाँ पे राष्ट्रपति का, तो ये ध्यान रखिएगा खासकर। और राष्ट्रपति के आदेश के अनुसार जो है संवैधानिक संरक्षण से संबंधित अन्य कार्यों को भी करते हैं, ठीक है। तो ये कार्य हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए इतना क्लियर हो गया, बताइए जरा एक बार, क्लियर है?
जी सर।
दीवानी को हम लोग बोलते हैं सिविल, दीवानी को क्या बोलते हैं, सिविल ही बोलते हैं ना। तो सिविल न्यायालय की शक्तियाँ प्राप्त होती हैं और भारत के किसी भी भाग में, भाग से किसी व्यक्ति की समन जारी किया जा सकता है, ये भी वही होता है। और किसी दस्तावेज को प्रकट करना और पेश करना, इसकी भी ये सारी की सारी शक्तियाँ हैं। और कोई अन्य विषय जो राष्ट्रपति के नियम के द्वारा दिया जाए, ये सभी के सभी जो विषयों के बारे में भी नियम वगैरह के बारे में होता है, कार्य वगैरह, तो वो भी राष्ट्रपति की भूमिका आ जाती है, ठीक है। तो याद रखना आप सभी लोग, ये अगर आपने अगर त्याग पत्र या हटाया जाने की बात भी अगर कभी होती है तो भी राष्ट्रपति का नाम आएगा, ठीक है भाई, राष्ट्रपति का ही नाम आता है वहां पर। क्लियर है, बोल दीजिए एक बार।
Yes sir.
हाँ, और देखो यहाँ पे महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या मिलेंगे आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
जी सर।
भारतीय संविधान में भाग 16 के बारे में मैंने आप लोगों से चर्चा भी किया था, भाग 16 के बारे में मैंने आप लोगों से चर्चा भी किया था। और ये वर्णित है कहाँ पर भाई, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के बारे में भाग 16 है। अनुच्छेद 338, 338 का क्या है, 338 क्या है भाई, अनुसूचित जाति के लिए। अनुसूचित जनजाति के लिए कौन सा भाई, जनजाति, मतलब मैंने एक मैंने दो वर्ड जो वर्ड थे उसको बढ़ा दिए दो अक्षर को, तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे एक शब्द और भी बढ़ जाएगा, 338 का का हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी ध्यान रख लेना है आप लोगों को। अनुसूचित जाति आयोग और पिछड़ा अवर्ग का एक आंग्ल भारतीय समुदाय के संबंधित में भी होता है, उसी प्रकार कार्य करता है जिस प्रकार अनुसूचित जातियों के लिए। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है यहाँ पर कि जो कार्य आप यहाँ पे देख रहे हैं वो सिमिलर है, वो सिमिलर कहाँ कहाँ पर है, अनुसूचित जनजाति में भी है और आपका पिछड़ा वर्ग में भी आ जाता है, ठीक है, पिछड़ा वर्ग के आयोग में भी आ जाता है आप लोगों का, है ना।
सिमिलर है। अच्छा एक बात आप लोग यहाँ पे जरा बताइए, लोकसभा आरक्षण की अनुसूचित जाति की कुल सीट कितनी है? चौरासी। अनुसूचित जनजाति की सीट कितनी है? सैंतालीस। जरा मुझे बताइए, मध्य प्रदेश की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो कितनी सीट होगी अनुसूचित जाति की? छह, है ना? अनुसूचित जनजाति की चार, चार होगी।
छह जी सर।
ठीक है, याद रखेंगे आप लोग इसे भी, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये भी, जो कि पूछा भी जा सकता है। तो लोकसभा आरक्षण की बात किया जा रहा है यहाँ पे, तो अनुसूचित जाति में चौरासी हो जाएगा, अनुसूचित जनजाति में सैंतालीस। ये तो जो अनुसूचित जनजाति के बारे में बात कर रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछा गया है, इसे ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, है ना। चलिए मध्य प्रदेश की बात अगर करें विधान सभा के बारे में तो अनुसूचित जाति पैंतीस और अनुसूचित जनजाति में सैंतीस, सॉरी सैंतालीस, फोर्टी सेवन, है ना, याद रखिएगा फोर्टी सेवन याद रखिएगा। चलिए ये दोबारा से स्लाइड आ गई है आपके सामने। अब देखिए पॉइंट पॉइंट पढ़ लीजिए थोड़ा सा और इससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कि भाई क्या चीज होता है। देखिए भाग 16 में याद हो गया होगा भाई, जो पूछा जाएगा जितने कंटेंट आप लोगों के हैं ये सारे के सारे उपलब्ध हैं, कंटेंट से बाहर ही नहीं जाना भाई आप लोगों को, बात समझ रहे हैं आप लोग, कंटेंट से बाहर ही नहीं जाना है आपको, कंटेंट ही पढ़ना है, पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना है बस, है ना। अगर हम बात करें भाग 16 के बारे में तो भाग 16 क्या कहता है भाई, सिंपल सी बात है भाई, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के बारे में बात करता है, और उसी में जो जाति आयोग का अनुच्छेद है वो कौन सा आयोग है, अनुच्छेद है 338 है। अनुसूचित जनजाति आयोग कौन सा है, 338 का क्या है, तो बताइए जरा। ये पहली पॉइंट तो आपको अच्छे से याद हो गई, भूलोगे तो नहीं ना कि भाग 16 में क्या है, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस का काम है, क्लियर हो गया आप लोगों को। और ध्यान देखिए 330 के बारे में, 330 क्या कहता है कि जो लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को जो स्थानों का आरक्षण है उसके बारे में बोला गया है। अच्छा, अभी अभी आप लोगों ने देखा भी है कि अनुसूचित जाति को चौरासी है और अनुसूचित जनजाति को कितनी है लोकसभा में, सैंतालीस है, फोर्टी सेवन है, वही बात। और वहां पे करा स्थानों का जो है आरक्षण करता है। एक बात तो ये ध्यान रख लेनी है आपको। दूसरी बात मैं कहूँ अड़तीस तो आपको पता है भाई, इसमें क्या मैं बार बार क्या बोलूँ आप लोगों से प्रकृति के बारे में। जैसे अभी आप लोगों ने देखा कि भाई वहाँ पर जो राष्ट्रीय महिला आयोग था वो आपका वैद, एक वैधिक संस्था के रूप में आ रहा था, परंतु अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आप देख रहे हैं यह किसके रूप में आ रहा है, संवैधानिक संस्था के रूप में आ रहा है। बात सही है कि नहीं सही है, होगा कि नहीं होगा, होना चाहिए फिर तो ये, क्योंकि संविधान में वर्णित है कि नहीं है, बताइए जरा एक बार, है ना।
यस सर
हाँ इतिहास की बात कर लेते हैं थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में पॉइंट टू पॉइंट।
जी सर बिल्कुल।
देखिए अगर हम बात करें 19 1978 के बारे में 1978 में गैर संवैधानिक बहु बहु सदस्यीय आयोग था ये। पहले 1978 में क्या था ये? गैर था ये। उस समय इसकी एससी और एसटी कार्यालय की स्थापना तो हो गई थी, लेकिन पूर्णता चल नहीं रहा था सही तरीके से। लेकिन यहाँ पर प्रथम अध्यक्ष जब वो थे तो उनका नाम था भोला पासवान शास्त्री था। उन्नीस सौ सत्तासी में यह संवैधिक और वैधानिक आयोग बन गया और ये बना कब? एस टी एस सी के लेकर, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तासी, नाइनटीन एटी सेवन, याद रखिएगा। यहाँ से दो पॉइंट याद रखना भाई। 78 में क्या हो गया? गैर संवैधानिक बहुसदस्य के रूप में आया, और 1987 में क्या हो गया? संवैधिक रूप में आ गया। बात यही है सिमिलर, बस भोला पासवान उसके प्रथम अध्यक्ष रहे हैं, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं आने वाला है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए 1990 की बात कर लेते हैं, 1990 की बात कर लेते हैं, तो पैंसठवां संविधान, पैंसठवां संविधान संशोधन बहुसदस्यीय राष्ट्रीय, जिसमें अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग जो है संवैधानिक आयोग अनुच्छेद 338 के अंतर्गत आ गया था। कब? 1990 में। और 2003 में 89वां संविधान संशोधन हुआ, फिर उसको कर दिया गया क्या? अलग। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई अलग कब किया गया। पूछा जाता है कि जो राष्ट्रीय जाति राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति है, इन दोनों को पृथक करने के लिए कौन सा संशोधन हुआ था, तो आप याद रखिए 89 नवासीवां संविधान संशोधन। विभाजन के समय तो उस समय ये भी पूछा जाता, पूछ लेता है उस समय अध्यक्ष कौन था जब विभाजन हो रहा था, लोगों का डिवी मतलब एक प्रकार से यहाँ पर भाई आपका अनुसूचित जाति हो जाएगा 338 में, 338 का काम में हो जाएगा अनुसूचित जनजाति के बारे में, तो विजय सोनकर शास्त्री थे, ये आपको ध्यान रखना होगा। बस पॉइंट टू पॉइंट फोकस करिए। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप देख रहे हैं कि अनुसूचित जनजाति, अभी आपने ऊपर देखा, ऊपर क्या देखा आपने, दिखा देता हूं दोबारा से। पृथक्करण 2003 कहाँ चला गया भाई, ये रहा पृथक्करण 2003 में, देख रहे हैं ना आप। अब आप देख रहे हैं जब पृथक्करण हुआ तो उसके बाद जब गठन हुआ तो उसकी गठन की बात अगर मैं करता हूं आप लोगों से, कहाँ चला गया भाई, देखिए 19 फरवरी 2004 को, नई दिल्ली मुख्यालय, पाँच सदस्यीय है, अध्यक्ष एक होगा, उपाध्यक्ष एक होगा और तीन सदस्य होंगे। जो एक अध्यक्ष के बारे में मैंने बात किया अभी देखो यही है केंद्रीय कैबिनेट मंत्री का दर्जा, और उपाध्यक्ष के बारे में बात करो तो केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा, अन्य सदस्य की बात करो तो भारत सरकार के सचिव का दर्जा। बस हो गया क्लियर भाई। यही तो पूछेगा आपसे, पूछेगा कि भाई बताइए जो अन्य तीन सदस्य हैं वह किस, किसको दर्जा प्रदान करता है, निम्न में किस किस विचारों की तरफ अग्रणी होता है, किसके तरफ ये एक प्रकार से अनुसरण करता है, निष्कर्षों को या विकथन को पूछा जा सकता है, तो भारत सरकार के सचिव को अनुसरण करेगा। बस सिंपल सी बात है ये, उसी का सचिव का दर्जा मिला है, बस सिंपल सी बात है, ये क्लियर हो जाएगा आपका। अगर नियुक्ति की बात करता है तो राष्ट्रपति के द्वारा होती है। आयोग के अध्यक्ष और सदस्य को दो बार नियुक्त हो सकते हैं, तो ध्यान रखिए अनुसूचित जाति में दो बार नियुक्त हो सकते हैं। कार्यकाल कितना होता है? तीन वर्ष का होता है। सेवा शर्त और कार्यकाल राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किए जाएँगे। ठीक है, तो ये है अनुसूचित जाति आयोग के बारे में। क्लियर हो गया होगा, बोलिए एक बार जरा, बोलिए।
Yes sir.
हम्म, इसमें अगर हम बात करें जब 2004 में जब उसका हुआ, हाँ, तो उस समय सूरज भानु करके नाम था उनका प्रथम अध्यक्ष, बस ये ध्यान रखिए। अच्छा, जो राष्ट्रपति को संसद, भाई अब देखिए जरा कि नोट ध्यान सुनिएगा, राज्य संबंधी रिपोर्ट, अगर राज्य संबंधी रिपोर्ट होगा तो किसको संबंधित में जाएगा ये? राज्यपाल को। और अगर केंद्र के संबंध में होगा तो किसके पास जाएगा? बोलिए,
राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति को।
राष्ट्रपति के पास।
बस यही तो ध्यान रखना है आप लोगों को, बाकी कुछ क्वेश्चन ही नहीं है।
राष्ट्रपति के।
ऐसे ही तो प्रश्न आएँगे भाई, इससे अंदर कौन कितना प्रश्न बना सकते हो, बनाओ आप, बनेगा ही नहीं। जो प्रश्न बनने वाला यही बनता है, बस यही तो आप लोगों को सुनना है मेरे से और यही ध्यान रखना है आप लोगों को। अध्यक्ष की बात करें तो सूरज भानु का नाम आएगा, उपाध्यक्ष की बात करें तो फकीर भाई वघेला का नाम आता है। वर्तमान में रामशंकर कठेरिया पाँचवें नंबर पर। अभी आपको ये चार वाले मत ध्यान रखिएगा, वहाँ पर विजय का नाम याद रखिएगा क्योंकि वो लास्ट था, इसलिए आपको मैंने वहाँ पर बताया कि विजय सोनकर शास्त्री विभाजन के दौरान में वो आखिरी था, इसलिए उसका ध्यान रखिएगा। यहाँ पे सूरज भानु नहीं इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है पाँचवें नंबर का ये वाला रामशंकर कठेरिया याद इंपॉर्टेंट करिए, ये इंपॉर्टेंट है। और ये देखो उपाध्यक्ष जो है एल मुर्गन का नाम है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। एल पुनिया दो साल के लिए अध्यक्ष था, ये आप अगर ध्यान रखना चाहते हैं तो याद रख सकते हैं कि दो साल के लिए या दो कार्य सॉरी दो कार्यकाल के लिए जो अध्यक्ष बनाए गए दो बार, यानी दो कार्यकाल मतलब दो बार। जैसे वहाँ पर आपने देखा था किसका नाम देखा था, कौन सी शर्मा थी वो, रजिया शर्मा थी, कौन सी थी, क्या नाम था उसका?
सर रेखा। रेखा।
गिरजा व्यास।
नहीं नहीं नहीं, दो बार जो महिला अध्यक्ष में थी गिरजा
गिरजा व्यास।
गिरजा शर्मा गिरजा व्यास।
शर्मा, हाँ गिरजा शर्मा थी, हाँ, तो वहाँ पे दो बार थी।
गिरजा।
यहाँ पर आप ध्यान रखना है आप लोगों को ये कि जो होगा एल पुनिया दो बार। शक्तियाँ दीवानी न्यायालय की हो जाएगी, ठीक है। त्यागपत्र किसको दोगे भाई? राष्ट्रपति को दोगे, जाहिर सी बात है। और जरा मुझे बताइए राज्य में किसको दोगे त्यागपत्र?
राज्यपाल को।
बस सिंपल,
राज्यपाल को।
राज्यपाल।
बस वही तो कहता रहा हूँ, आप लोग बस एक समझोगे ऑटोमेटिक दूसरा अपने आप समझ में आना शुरू हो जाता है आप लोगों को। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। यस, अच्छा कार्य के बारे में देखिए, जो है अनुसूचित अनुसूचित जाति जातियों को उनके अधिकारों को सुरक्षा प्रदान करने की बात करता है। भाई जाहिर सी बात है सुनवाई करेगा, इसीलिए तो बनाया गया है वो। किस लिए बनाया गया है भाई यह आयोग? उसी लिए बनाया गया है। और किसी को व्यक्ति को लेकर जो है समन जारी करने के लिए हाजिरी देने की बात करता है, ये भी वही हो जाएगा। अनुसूचित जातियों के लिए संवैधानिक प्रावधानों के निरीक्षण करता है, बात वो भी ठीक हो जाएगी। सामाजिक आर्थिक कल्याण की बात करता है, विकास की बात करता है, बात तो ठीक है भाई, बस सिंपल सी बात है, इसमें कुछ है ही नहीं, है ना। तो ये था पॉइंट पॉइंट आप लोगों ने देखा यहाँ पर कुछ चीज़ें। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पर, अच्छा देख लीजिए यहाँ पर कि केंद्र सरकार जो है नीतियों का निर्माण करेगी आयोग से सलाह से, राज्य सरकार अलग आयोग नहीं बनाएगी नीतियों के निर्माण से, आयोग से सलाह से, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति में कुल टोटल 12 राज्य स्तरीय कार्यालय भारत में स्थित है, ठीक, ये भी आप ध्यान रख लीजिए पॉइंट के रूप में, क्योंकि इंपॉर्टेंट है इसलिए रेड है। आगे हम बात करते हैं अनुसूचित जनजाति के बारे में। अगर इसके गठन की बात करें, अच्छा जब भाई उसी समय होगा तो जाहिर सी बात है ये भी उसी समय आएगा। इसका मुख्यालय भी वही था, इसका भी 338 का कहा था, है ना। 5 सदस्य, बाकी वही सिमिलर है, इसमें कुछ नहीं है, बाकी वही चीज़ है। देखो यहाँ पर वही चीजें आ रही थी यहाँ पर भी ना, बोलिए अध्यक्ष उपाध्यक्ष है ना, वही चीजें हैं। और नोट, उपाध्यक्ष के एवं अन्य सदस्यों में कम से कम 2 व्यक्ति जो होंगे वो एसटी का होना चाहिए। वहां पर बताऊं मैं आपको एससी का होना चाहिए, यहाँ पर कम से कम एसटी का होना चाहिए, ये जरूरी है, याद रखेंगे इसे भी साथ ही साथ। नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होगा, कार्यकाल 3 वर्ष होगा, और अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित होता है, सेवा शर्तें वगैरह। प्रथम अध्यक्ष जो होंगे वो आपका होगा कुंवर सिंह। अब इसे भी ध्यान नहीं रखना है आपको, ठीक है, ये वर्तमान का ध्यान, नंद कुमार राय, ठीक है। और उपाध्यक्ष की बात करूं तो अनुसुईया उइके हैं, ठीक है, परंतु ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नंद कुमार राय याद रखिएगा इसकी, ठीक है, ठीक है। चलिए,
नंद कुमार साई है सर शायद।
नंद कुमार साई, नंद कुमार राय कि नंद कुमार साई, बोलिए। नंद कुमार राय उपा
मैंने साई पढ़ा था सर।
साई पर, अच्छा चलो देखिए इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिए।
साई।
यहाँ पर जो वर्तमान का अध्यक्ष होंगे वो हर्ष चौहान हो जाएंगे, ये आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा, नंद कुमार राय नहीं है। और हर्ष चौहान जो है ये नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं और ये आए हैं नंद कुमार राय के स्थान पर आए हैं। किसके स्थान पर आए हैं हर्ष चौहान? ये नंद कुमार राय के स्थान पर आए हैं। ये बात भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। और यहाँ पर जो है आगे बात कर लेते हैं इसकी जो है क्षेत्रीय कार्यालय के बारे में। तो कुल टोटल छः हैं, मध्य प्रदेश, भोपाल, राजस्थान और आपका राजस्थान जयपुर में, झारखंड रांची, उड़ीसा भुवनेश्वर में, छत्तीसगढ़ रायपुर में। परंतु आप लोग यही ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट आपके लिए मध्य प्रदेश ही होगा, ठीक है। अगर पूछ ले कौन सा क्षेत्रीय कार्य कार्यालय नहीं है तो ये फिर छः याद होने चाहिए आप लोगों को, है ना। इसमें से आपको अगर दे देता है भाई अलग से उत्तर प्रदेश, तो फिर तो वो वहाँ पे एलिमेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एलिमेंट हो जाएगा, है ना। अब देखिए थोड़ा सा मध्य प्रदेश के बारे में यहाँ पर आप सभी लोगों को मैंने अभी बताया भी है कि अनुसूचित जो है जातियों का आयोग के बारे में, तो ये भी ध्यान रखना, इसकी स्थापना भी उन्नीस उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। महिला आयोग मध्य प्रदेश की बात होती तो भी वो भी हुआ था उसी समय उन्नीस सौ पंचानवे, दोनों सिमिलर थे, है ना, अभी बताया भी था आप लोगों को मैंने, तो ध्यान रखिएगा। तो मध्य प्रदेश राज्य अनुसूचित जनजाति आयोग उन्नीस सौ पंचानवे हो जाएगा, गठन राज्य सरकार है, मुख्यालय भोपाल है, अध्यक्ष और आपका यहाँ पर एक होगा शासकीय सदस्य होगा, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोगों के MPPSC का जो पार्ट ए का सिलेबस नहीं है उसमें मिल जाएगा आप लोगों को, है, है कि नहीं, है कि नहीं है उसमें, है उसमें नहीं, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ से भी आपको क्लियर हो जाएगा, है ना।
Yes sir.
तो एक आयुक्त की बात करता हूँ तो जनजातीय विकास मध्य प्रदेश का, तो देखिए यहाँ पर नियुक्ति त्याग पत्र राज्य सरकार का आप पता है, राज्य सरकार कौन होगा भाई, राज्यपाल ना, राज्य सरकार द्वारा निर्धारित, वो भी हो जाएगा। कार्यालय कौन, कितना कार्यकाल कितना होगा, तीन वर्ष हो जाएगा। वर्तमान अध्यक्ष कौन है, किसी को पता है इस समय? इस समय वर्तमान अध्यक्ष कौन है मध्य प्रदेश के भाई, बताइए जरा। आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, है ना, कि भाई मैंने क्या क्या बोला है, आप लोग नोट कर लिया है सभी लोगों ने? बताइए जरा, मध्य प्रदेश के बारे में अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष को नोट कर लिया सभी लोगों ने, और जनजाति आयोग के अध्यक्ष का नाम नोट कर लिया है, तो ठीक है, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। देखो यहाँ पर बात करते हैं राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में, ठीक है। तो ध्यान से सुन लीजिए एक बार, ये जो है उनतीस जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को काका कालेलकर आयोग रिपोर्ट 1955 में जब आई थी तो उसमें कुल टोटल 10 सदस्य थे, ठीक है। और अगर यहाँ पर हम बात करते हैं कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में, तो अनुच्छेद 340 हो जाएगा, 340 अनुच्छेद हो जाएगा। ध्यान रखना आप सभी लोग यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों के लिए, गठन अगर 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे की बात कर रहा हूँ, देखिए पिछड़ा आयोग वर्ग के गठन के रूप में मध्य प्रदेश शासन के द्वारा जो पिछड़ा वर्ग को गठन किया गया था वो 13 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था। और वर्तमान में जो उनके अध्यक्ष हैं उनका नाम है राधेलाल बघेल। क्या नाम है वर्तमान में? राधेलाल बघेल, ये आप याद रखिएगा वर्तमान के अध्यक्ष का नाम, ठीक है। और आ, आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो उसका उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक जो है दृष्टि से पिछड़े वर्गों की दशा में सुधार करने की बात करता है। ये है पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में। तो पिछड़ा वर्ग ज़्यादा डीप में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है भाई, इनके अध्यक्ष वगैरह के बारे में सिर्फ वर्तमान का नाम याद रखिएगा, बाकी कुछ नहीं। इनके वर्तमान के अध्यक्ष के रूप में बाकी सारे के सारे कंटेंट आपको सही मिलेंगे और उस कंटेंट में आपको कार्य और उसके उद्देश्यों के बारे में भी जिक्र किया गया है, उसके भी बारे में चर्चा आप लोग जरूर रखिएगा और उसको नोट भी करिएगा, है ना। ठीक उसी प्रकार से अगर हम बात करें, जिस प्रकार से अभी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के बारे में पढ़ रहे थे, वही है यहाँ पर भी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्य भी मिलेंगे। ठीक है भाई, याद रखिएगा आप लोग। ठीक है, और आगे हम बात करते हैं इसका गठन, तो 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन है, संवैधानिक निकाय के रूप में किया गया। उद्देश्य वही है जो ऐसा कि आप लोगों ने देख रहा। प्रथम अध्यक्ष का नाम आप इसको नोट कर लीजिए, आर एन प्रसाद, ये सही है आपका, है ना, प्रथम अध्यक्ष आर एन प्रसाद। राष्ट्रपति नियुक्ति करता है, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं। देखिए सभी में आप लोग देख रहे हैं वहां पर कि राष्ट्रपति को जो अगर मैं बात करूं इसके यहाँ पर कार्यकाल के बारे में तीन वर्ष बताया और इसने कहा राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार। अब देखो प्रश्न अगर आप लोगों से मिले ऑप्शन में कि पिछड़ा वर्ग आयोग का जो कार्यकाल है वो तीन वर्ष है और राष्ट्र ऑप्शन में मिल जाए राष्ट्रपति का इच्छा अनुसार, तो फिर किसका लगाओगे? तीन वर्ष लगाओगे कि राष्ट्रपति के इच्छा अनुसार वाला लगाओगे? कौन सा लगाओगे ऑप्शन?
राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार।
हाँ हाँ, राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार लगाएंगे, वही आपका फिर करेक्ट हो जाएगा।
राष्ट्रपति इच्छा अनुसार।
ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है भाई, चलिए तो ये आपका देखिए यहाँ से मैंने कर दिया पूरा टॉपिक जो है क्लियर यहाँ पर। ठीक है भाई, यहाँ आप लोगों का जो है समाज कार्य में मैं आप लोगों को बता दूं कि सॉरी समाज कार्य MPPSC में अभी अभी हमने महिला आयोग को देख लिया है और अभी अभी हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ लिया है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में। उसके अध्यक्ष प्रथम देख लिए, वर्तमान अध्यक्ष हम लोगों ने देख लिया और प्रश्न में इसका गठन कब हुआ, इसका कार्य क्या हुआ, इसके उद्देश्य क्या थे, ये हम लोगों ने देख लिया है अभी अभी। ठीक है, अब हम लोग कल चर्चा करेंगे बाल अधिकार आयोग के बारे में। ठीक है, कल हमारा टॉपिक जो है MPPSC का समाप्त हो जाएगा और कल मैं यूनिट नंबर नाइन से ही कुछ क्वेश्चंस ले लूँगा और यूनिट नंबर नाइन में जो है दिव्यांगजन अधिनियम वाला है उसी से क्वेश्चंस लूँगा आप लोगों का। ठीक है, उसी का प्रैक्टिस करवा दूंगा और फिर उसके बाद आप लोगों का आ, या तो मैं कल प्रैक्टिस ही करवा देता हूँ टोटल क्वेश्चनों का हंड्रेड यूनिट नंबर वन से लेकर टेन तक के, है ना, प्रश्नों का बनाकर आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर देता हूँ। ठीक है भाई, तो याद रखिएगा कल जो है आप सबका प्रैक्टिस भी है और लास्ट में आप लोगों का बाल अधिकार आयोग है, ये आपका कल एक ही दिन में, मतलब आधे घंटे का टॉपिक है, ये समाप्त हो जाएगा। ठीक है ना।